तनिवाद स्वावती मोदे माननी मोदी सरकार ने एक काम बड़ा अच्छा किया जोनों ने अनारक्षित वर्गों के बच्चों को केंद्री सेवाओं में आरक्षन कि दिया लेकिन यदि आप देखेंगे कि चूकी उसमें ऐसी शर्ते लगाई गई हैं जिनकी वज़े से प्रती सीट जो संख्या गरीब परिवारों के अनारक्षित वर्गों के गरीब परिवारों की है वो बहुत कम हैं के लिए ये यूपीसी रिक्रूट्मेंट में जहां अनुसुच जाती वर्गों के लिए उननीस सो पच्ची पचास बच्चे एक सीट के लिए आ रहे हैं श्रीडू ट्राइब में तेरा सो पच्पन एप्लिकंट्स आ रहे हैं एक सीट के लिए ओबीसी बारा सो पच्चीस लेकिन EWS से economically weaker section से केवल 599 इसी तरह से जितने भी आप categories देखेंगे इसमें आप चाहे UPSC engineering services हो UPSC forest services हो इस तरह से हमारे युवतियों का भी यदि संख्या लेंगे 30 seat तो वो भी बहुत कम है इसलिए आवश्यक्ता इस बात की है कि उनकी IU में और उनकी जो दूसरी शर्तें उसमें कुछ relaxation दिया जाए उधारन के लिए SCST work के जो छात्र है उनको केंद्री सेवाओं में IU का relaxation छूट लगबग 5 वर्ष है OBC के बच्चों का 3 वर्ष है लेकिन EWS section के बच्चों का relaxation नहीं है इसमें मेरी प्रात्नाय माननी सदर की निता जी से और हमारे प्रदान मंती जी से कि वे इसे इस section के लिए भी अनाराक्षे तुबर्ग का जो छात्र छात्रा हैं उनमें भी age relaxation उन्हें दिया जाना चाहिए इसी प्रकार लगबग दो साल का age relaxation दिया जाना चाहिए उदारन के लिए कई राज्यों ने जैसे राजस्तान ने पांट साल कर दिया है गुजरात ने पांट साल कर दिया हर्याना ने पांट साल कर दिया महराष ने आंकम की जो लिमिट है उसमें कई जगे उन्होंने इंकम के लिमिट भी हटा दी है उधारन के लिए गुजरात और राजस्तान ने इसलिए मेरी मांग है माननी सभथियाफ के माध्यम से कि इसमें अनरक्षे तुबर्गों के चातर चात्राओं को एज में और अन्य शर्तें जो हैं उनमें भी रिलेक्सेशन दिया जाए धन्यवाद